Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे MOUTH ULCER के बारे में। तो हम सीखेंगे MOUTH ULCER होने के कारण क्या होते हैं, साथ ही जानेंगे क्या लक्षण डेवलप होते हैं और किस तरह से ये कंडीशन का हम इलाज कर सके। तो सीखेंगे कि मुँह में छाले क्यों होते हैं और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं। तो डिटेल में सीखते हैं आज के लेक्चर के अंदर। EXPERT LECTURE BY Amar sir, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being PHARMAROCKS family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखे दवाइयों के बारे में, अलग अलग डिसीज के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के basic use, dose, side effects, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, वो भी सीखे सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप पर। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब समझते हैं MOUTH ULCERS के बारे में। MOUTH ULCERS मतलब कि जो अल्सर्स होते हैं हमारे ओरल कैविटी के अंदर की, जिसको हम MOUTH ULCER कहते हैं। और ये स्पेशली जो हमारे ओरल कैविटी के अंदर रहा जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, वहाँ पे ये इस तरह से छाले बन जाते हैं कि जिसको हम MOUTH ULCERS कहते हैं। तो MOUTH ULCER जो है वो बहुत ही अलग-अलग कारण से होते हैं कि बहुत सारे अलग-अलग रीजंस होते हैं कि जिसके कारण MOUTH ULCERS होते हैं। जैसे कि, अ, सबसे पहले हम समझे तो जो कैंकर सोर्स कहे जाते हैं, किस तरह से आप देखो कि ये कैंकर सोर्स बन जाते हैं कि जिसको भी एक टाइप के MOUTH ULCERS कहे जाते हैं कि जो, अ, माउथ के अंदर की ओर होते हैं काफ़ी, और ये काफ़ी दर्द देते हैं आपको कि जब इस टाइप के कैंकर सोर्स प्रोड्यूस होते हैं। और उसका रीज़न कई बार, अ, अलग-अलग टाइप के, अ, इन्फेक्शंस के कारण होता है। फिर, अ, दूसरा एक रीज़न बनता है MOUTH ULCERS होने का, वो है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी। कि अगर आपके शरीर के अंदर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी है तो भी आपको MOUTH ULCER हो सकते हैं। तीसरा रीज़न कि अगर आपको, अ, बर्निंग हुआ है ओरल कैविटी के अंदर, कि किसी की तरह से आपको ओरल कैविटी के अंदर जलन हो गई है, जैसे कि कोई गरम-गरम चीज़ आपने खा ली है, उसके कारण भी ओरल कैविटी का जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है वो डैमेज होती है और वहाँ पे फिर आगे जाके MOUTH ULCER बन जाते हैं कि जिसको हम कहते हैं वहाँ पे छाला हो जाना। फिर, अ, जब हम कुछ किसी भी चीज़ को चबाते हैं उस वक्त अगर टंग जो है वो हमारी जीभ है वो, वो बाइट हो जाती है या फिर चीक्स बाइट हो जाते हैं तो भी उसके कारण भी MOUTH ULCER हो सकते हैं, जिसको कहा जाता है कि बाइटिंग ऑफ द टंग और चीक्स। कि कई बार, अ, जो हमारे गाल होते हैं अंदर की ओर, वहाँ पे, अ, जब हम किसी भी चीज़ को चबाते हैं उस वक्त वो हमारे दांतों के कारण वहाँ पे बाइटिंग हो जाता है, या फिर उसी तरह से जो जीभ के ऊपर भी ऐसा हो तो भी आपको MOUTH ULCER वहाँ पे हो सकता है। फिर किसी एसिडिक चीज़ों को खाने से, जैसे कि ऐसे आप फल खाते हैं, ऐसे कोई फ्रूट्स लेते हैं कि वो एसिडिक है, जैसे कि आप देखो तो पाइनएप्पल, तो बहुत सारे लोगों को पाइनएप्पल खाने के बाद ये प्रॉब्लम होता है कि वो अपने ओरल कैविटी के अंदर जैसे छाले हो गए हो ऐसा फील करते हैं। फिर ऐसे कुछ खट्टे मीठे जो स्वीट्स होते हैं, ऐसी कुछ मिठाइयाँ होती है कि जो कुछ खट्टी होती है, सॉर होती है टेस्ट में। तो सिंपली कहे कि एसिडिक फूड्स, कि ज़्यादा एसिडिक फूड्स लेने से भी आपकी ओरल कैविटी के अंदर Mouth ulcers हो सकते हैं। फिर दूसरे कुछ अलग रीजंस हम देखें तो अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है तो ये खास ज़रूरी है कि अगर आपको Mouth ulcers हो रहे हैं तो साथ में ये भी देखें कि आपको कॉन्स्टिपेशन तो नहीं है, कि जिसको हम कहते हैं कब्ज़, कि अगर आपको कब्ज़ की बीमारी है तो भी उसके कारण आपके बॉडी के अंदर स्पेशली ओरल कैविटी के अंदर Mouth ulcers हो सकते हैं। तो उस वक्त आपको कॉन्स्टिपेशन का भी इलाज करना पड़ता है कि जिससे कॉन्स्टिपेशन ठीक हो जाए तो ऑटोमेटिकली ये Mouth ulcers भी आपके ठीक हो सकते हैं। फिर अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो भी आपके ओरल कैविटी के अंदर स्पेशली ये जो आपके लिप्स होते हैं उसके आसपास आपको Mouth ulcers होने लगेंगे। फिर आप ओरल हाइजीन नहीं रखते, कि आपके ओरल कैविटी के अंदर आप प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशन मेंटेन नहीं करते तो भी आपको Mouth ulcers हो सकते हैं। फिर आपके बॉडी के अंदर बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के कारण भी Mouth ulcers हो सकता है। तो बी ट्वेल्व की कमी को कई बार न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज कहा जाता है कि जब आपके बॉडी के अंदर पोषक तत्वों की कमी है, जो न्यूट्रिशंस हम लेते हैं वो आपको अच्छे से नहीं मिलता। फिर दूसरे कुछ रीजंस देखें तो जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं या फिर फंगल इन्फेक्शंस के कारण भी कई बार Mouth ulcers होती है कि अगर आपको इस तरह का इन्फेक्शन आपकी ओरल कैविटी में हुआ है तो भी आपको Mouth ulcers हो सकते हैं। और जो न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर्स हम कहते हैं कि आपको बॉडी के अंदर विटामिन्स की कमी है तो भी कई बार माउथ अल्सर्स जो है वो देखने को मिलते हैं। तो उसकी पैथोफिजियोलॉजी हम समझे तो एग्जैक्ट पैथोजेनेसिस तो अभी तक प्रॉपर जो है वो आपको तभी पता चलेगी कि आप उसका रीज़न पता लगाओगे, बट कुछ ऐसे कुछ दूसरे भी कुछ रीजंस होते हैं कि जिसके कारण Mouth ulcers होते हैं, जैसे कि ऑटो इम्यून एपिथेलियल डैमेज या फिर damage because of an immune defence like H I V. कि अगर किसी को एच I we है, एच I we से कोई संक्रमित है तो भी जो एच I V virus होता है वो आपके ओरल कैविटी के जो म्यूकस मेम्ब्रेन्स होते हैं उसको डैमेज करता है और वहाँ पे आपको Mouth ulcers हो सकते हैं। या फिर ऑटो इम्यून एपिथेलियल डैमेज की जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स की हम बात करते हैं कि हमारी ही बॉडी का इम्यून सिस्टम हमारी ही बॉडी के हेल्दी सेल्स को डैमेज करने लगता है। फिर कई बार जो ल्यूकेमिया की जो कंडीशन होती है कि जिसको हम कहते हैं कि एक टाइप का कैंसर है, उसमें भी आपको ये माउथ अल्सर्स देखने को मिलते हैं। या फिर जो हर्पिस वायरस इसके कारण जो इन्फेक्शंस होते हैं उसके कारण भी Mouth ulcers होते हैं। और जो न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर्स मतलब कि जो विटामिन की डेफिशिएंसी, तो ये सब बनते हैं उसके पैथोफिजियोलॉजीज। तब उसके सिम्टम्स देखें तो सबसे पहले तो एक इस तरह से छाले बनने शुरू हो जाते हैं म्यूकस मेम्ब्रेन्स के ऊपर कि जो हमारे ओरल कैविटी की स्किन की जो लाइनिंग्स होती है और वहाँ पे कई बार स्वॉलन स्किन मतलब कि सूजन देखने को मिलती है कि यहाँ पे समझो कि ये अल्सर है तो उसके आसपास की जो स्किन होती है वहाँ पे आपको जो है वो सूजन देखने को मिलती है और वहाँ पे आपको पेन होना जो है वो शुरू हो जाता है, दर्द होता है। और दूसरे कुछ देखें तो जब आप कुछ खाना खाते हैं तो उस वक्त चबाने में आपको डिफ़िकल्टी होती है और ब्रश करने में भी काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है और स्पेशली जो चबाने की जो क्रिया होती है, चिविंग जो हम कहते हैं, या फिर जो ब्रश करते तो उसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है। तीसरे हम देखें तो जब कुछ आप ऐसी चीज़ें खाते हैं जैसे कि किसी सॉल्टी चीज़ खाते हैं या फिर किसी स्पाइसी चीज़ों को खाते हैं या फिर सौर मतलब कि कुछ खट्टी चीज़ खाते हैं या फिर आप जो है वो सॉल्टी नमकीन सा कुछ लेते हैं या फिर कुछ तीखा सा खाते हैं तो भी आपको वहाँ पे काफ़ी इरिटेशन होगा, जलन होगी और ये सब सिम्टम्स के कारण आपकी भूख जो है वो कम हो जाएगी, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख कम हो जाएगी because आपको खाना खाने का मन नहीं होगा, क्योंकि जब भी आप कुछ भी खाना खाने का ट्राई करते तो वहाँ पे आपको जलन होती है, पेन होता है, दर्द होता है, तो उसी के कारण आपकी जो है वो भूख कम हो जाती है। तो ये सब सिम्टम्स डेवलप होते हैं Mouth ulcers के दौरान। तब उसके इलाज की हम बात करें तो जो ट्रीटमेंट्स होती है वो CAUSES के रिलेटेड होती है कि कौन से रीज़न से आपको Mouth ulcers हुआ है, तो उसके प्रकार से TREATMENT होती है कि अगर आपके बॉडी के अंदर बी ट्वेल्व की कमी है और उसके कारण आपको Mouth ulcers हो रहे तो सिर्फ और सिर्फ उस वक्त बी ट्वेल्व ही लेने होते हैं कि न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के तौर पे आप सिर्फ बी ट्वेल्व ही लेते हैं तो उससे भी आपका ठीक हो जाता है। फिर बाकी जो सिम्टम्स बेस्ड भी TREATMENT की जाती है इसके अंदर। फिर दूसरा एक होता है कि जहाँ पे आपको Mouth ulcers हुआ है वहाँ पे एक स्मूथिंग एक्शन प्रोवाइड करना, स्मूथ मतलब कि आपको वहाँ पे जो है वो काफ़ी कंफर्टेबल फील हो, वहाँ पे जो पेन के सेंसेशंस कम हो जाए, दर्द कम हो जाए, इस तरह से भी वहाँ पे इलाज किया जाता है। तो कुछ होम रेमेडीज़ की हम बात करें तो घरगथु जो उपाय होते हैं वो किस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप हनी जो शहद है वो आप यूज़ कर सकते हैं, वो आप वहाँ पे लगा भी सकते हैं। फिर दूसरा और जो बेकिंग सोडा की पेस्ट आप यूज़ कर सकते हैं, फिर कोकोनट ऑयल भी आप वहाँ पे लगा सकते हैं और सॉल्ट वाटर से थोड़ा गार्गलिंग भी कर सकते हैं कि जिससे आपको Mouth ulcers में फ़ायदा हो सकता है। बट समझो कि आपको सॉल्ट के कारण ज़्यादा पेन या फिर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप उसको यूज़ ना करें। फिर आप टूथपेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। फिर जो ऑरेंज जूस होता है वो आप लेना शुरू करो। फिर जो क्लव ऑयल होता है वो आप लगा सकते हैं ओरल कैविटी के अंदर। कोकोनट मिल्क भी आप वहाँ पे लगा सकते हैं, खा सकते हैं। टर्मरिक का पाउडर है, गार्लिक है, कैबेज का जो जूस है, एप्पल साइडर विनेगर और ल्यूकोराइस जिसको हम कहते हैं मुलेठी, तो ये सभी चीज़ें जो है वो यूज़ की जाती है as a home remedy mouth ulcers के इलाज के अंदर।
और प्रॉपर दूसरे मेडिकेशंस की अब हम बात करें तो बी ट्वेल्व के जो सप्लीमेंट्स होते हैं कि जिसके अंदर ऐसी दवाइयाँ, ऐसे कैप्सूल्स, ऐसे सिरप की जिसके अंदर विटामिन बी ट्वेल्व प्रेजेंट है वो लिया जाता है। फिर विटामिन सी के सप्लीमेंट्स भी इसमें यूज़ किए जाते हैं। फिर जो फॉलिक एसिड होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं आप। उसके बाद मल्टीविटामिन्स के सिरप है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और ओरल एनाल्जेसिक, मतलब कि जब तक ये दवाई आपके MOUTH ULCER को ठीक ना करे तब तक आपको दर्द ना हो, आप अच्छे से खाना खा सकें। तो उसके लिए जो ओरल एनाल्जेसिक के तौर पे ये बेंजोकेन के जो जेल्स आती है वो आप वहाँ पे लगा सकते हैं कि जिससे आपका जो है वो दर्द जो है वो कम हो जाए। तो ओरल एनाल्जेसिक में जो है वो बेंजोकेन की जो जेल होती है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है कि जहाँ पे आपको पेन होता है वहाँ पे आप ये लगा सकते हैं। और ये एक लोकल एनेस्थेटिक्स के तौर पे काम करता है कि जिसको ओरल एनाल्जेसिक जेल कहा जाता है। लोकल एनेस्थेटिक्स मतलब कि आप जिस जगह पे ये क्रीम्स लगाते हैं या फिर जो जेल लगाते हैं वहाँ पे नंबनेस फील करते हैं, मतलब कि वहाँ के सेंसेशन जो है वो कम हो जाते। तो जब स्पेशली आपको खाना खाना है तो उससे 10 मिनट पहले या 15 मिनट के पहले ये जो जेल होती है बेंजोकेन की वो आप वहाँ पे लगा सकते हैं कि जिससे आप जो है वो काफ़ी कंफर्टेबल फील करें खाना खाने के दौरान और आपको दर्द भी महसूस ना हो। तो इसमें ध्यान ये रखना है कि अगर बच्चे की एज दो साल या फिर उससे कम है तो उन लोगों को ये जो है वो जेल आप यूज़ ना करें, सिर्फ और सिर्फ दो साल से ऊपर की एज में ही उसको यूज़ करें। फिर कुछ ऐसे टैबलेट्स आप ले सकते हैं सप्लीमेंट्स की जिसके अंदर रिबोफ्लेविन हो, फॉलिक एसिड हो, निएसिनेमाइड या फिर लैक्टिक एसिड बेसिलस के स्पोर्स प्रेजेंट हो। जैसे कि रिबोफॉल्सिन करके ये जो टैबलेट आता है कि जिसके अंदर रिबोफ्लेविन है, निएसिनेमाइड है, फॉलिक एसिड है एंड लैक्टिक एसिड है, तो ये आप कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। उसी तरह से ओरा फ्लोरा करके भी ये टैबलेट आती है, वो भी आप ले सकते हैं अगर आपको बार बार MOUTH ULCER होते हैं। फिर बिकोसुल्स भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है इसके अंदर, जिसके अंदर बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन सी है कॉम्बिनेशन के अंदर, तो आप बिकोसुल्स भी लेते हैं तो भी आपके MOUTH ULCER ठीक हो जाते हैं। फिर न्यूरोबियन फॉर टैबलेट से भी MOUTH ULCER ठीक कर सकते हैं। फिर बी कॉम्प्लेक्स, विटामिन सी, तो आपको कोई एक ही चीज़ यूज़ करनी है इसमें से कि आप बिकोसुल्स यूज़ करें या फिर आप न्यूरोबियन फॉर्ट, दोनों में से कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं। फिर बात आती है कि कोई एंटीबायोटिक यूज़ करे या नहीं, तो उसका जवाब है नो, because सभी केसेस में एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ ऐसे केसेस के जहाँ पे माइक्रोबियल इन्फेक्शंस के कारण आपको MOUTH ULCER होएगी, जैसे कि किसी वायरस के कारण आपको बॉडी के अंदर MOUTH ULCER हुए, तो उस वक्त जब वो इलाज होता है वो बीमारी का, तो उस वक्त ऑटोमेटिकली आपके MOUTH ULCER भी धीरे धीरे ठीक होती है। जैसे वो बीमारी ठीक हो जाती है तो MOUTH ULCER भी ठीक हो जाती है। जैसे कि आपको समझो कि हर्पिस वायरस के कारण हो रहा है, तो जब हर्पिस वायरस की TREATMENT की जाती है तो उस वक्त आप मल्टीविटामिन ले सकते हैं, जैसे कि आप बिकोसुल्स ले सकते हैं, न्यूरोबियन फोर्ट के टैबलेट ले सकते हैं, या फिर जो हमने आगे डिस्कस किए वो कोई भी न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट आप ले सकते हैं। बट उस वक्त अलग से एंटीबायोटिक लेने की ज़रूरत नहीं है कि अगर आपका MOUTH ULCER किसी नॉर्मल रीजन से हुआ है या फिर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के कारण हुआ है। फिर अगर MOUTH ULCER होने का रीज़न माइक्रोब्स है, जैसे कि ऐसे कैंकर सोर हो जाते हैं या फिर ये ओरल थ्रश होते हैं, तो वो फंगल इन्फेक्शन के कारण होते हैं, या फिर जो कैंडिडा का जो इन्फेक्शन होता है उसके कारण होता है, तो उस वक्त आपका मेन टारगेट रहेगा कि वो इन्फेक्शन का TREATMENT करें। तो उस वक्त आप एंटीबायोटिक्स लेते हैं, जैसे कि फ्लूकोनाजोल है, क्लोट्राइमाजोल है, या फिर एजिथ्रोमाइसिन जैसे एंटीबायोटिक, या फिर डॉक्सीसाइक्लिन के माउथ वॉश वगैरह यूज़ करते हैं। तो उस वक्त TREATMENT होती है वो बीमारी की, कि जैसे ओरल थ्रश हुए हैं और उसका रीज़न है कैंडिडा इन्फेक्शन, तो उस वक्त आप फ्लूकोनाजोल या फिर क्लोट्राइमाजोल जैसे एंटीफंगल यूज़ करते हैं। अगर कैंकर सॉल्स हुए हैं तो उस वक्त आप एंटीबायोटिक्स जैसे कि एजिथ्रोमाइसिन या फिर डॉक्सीसाइक्लिन ले सकते हैं। बट अगर न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के कारण आपको MOUTH ULCER हो रहा है तो उस वक्त एंटीबायोटिक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बारे में, उनके basic use, dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो एक्स व्हाट्सएप कर सकते हैं आप 9016312020 पे। Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.